हेलो students, मेरा नाम है sharad kothari और मैं आपको आज बताने वाला हूँ ओवर care के बारे में। That's a very very important. मुझे ऐसा लगता है क्योंकि बच्चों से हम बहुत सारी बातें करते रहते हैं तो बच्चों के थ्रू हमें बहुत कुछ पता चलता है अबाउट the कि हमारा जो प्रिकॉशन है parents का, ये बहुत बड़ा इशू बन जाता है फ्यूचर के लिए। हमें लगता है कि ये बहुत छोटी सी लाइट सी बात है, पर ये छोटी सी जो लाइट सी बात होती है ना, जब बड़ी होती है तो फिर बहुत ज़्यादा वाइड होने लग गई है। और आजकल शायद इन ट्वेंटी ईयर्स में कुछ ज़्यादा ही वेरिएशन आने लग गया है, क्योंकि हर parents के भी एक या दो ही बच्चे होते हैं और parents ये चाहते हैं कि हम अपना बेस्ट से बेस्ट बच्चों को दें ताकि उनका फ्यूचर अच्छा बन सके। बट क्या होता है, अति सर्वत्र वज्रित है। प्रॉब्लम ये आ रही है कि ज़्यादा प्रिकॉशन ही अब बच्चों के लिए मुसीबत बन गई, because वो उनकी ग्रोथ के लिए बेसिक प्रॉब्लम हो रही है। प्रॉब्लम है जब तक बच्चा फिफ्थ क्लास का होता है तब तक बच्चों को बच्चों को ना यहाँ धूल ना लग जाए, मिट्टी ना खा ले, ठीक है, साइकिल चलाते समय गिर ना जाए, कहीं इंजेक्शन ना लगाना पड़ जाए, ये सब बेसिक बेसिक चीज़ें पर बेटा ये पाँच साल के बीच बीच में हो जानी चाहिए। बच्चा जब तक साइकिल चलाते हुए गिरेगा नहीं, सीखेगा नहीं, तब तक उसका ईगो ही हर्ट नहीं होगा। उसको समझ में आना चाहिए कि ज़िंदगी में कुछ भी काम नया करने के लिए हमको गिरना पड़ता है, चोट लगती है, खून बहता है, उसके बाद ही वो आगे बढ़ता है। अगर ये प्रिकॉशन हमको फिफ्थ क्लास तक सिखा दिया जाता है या नेचुरल रूप से उनके अंदर आ जाता है तो उनका इम्यून सिस्टम भी बहुत अच्छा हो जाता है, वो बार बार बीमार नहीं पड़ता। आप जब तक बच्चे को मिट्टी में खेलने से रोकोगे उसका इम्यून सिस्टम मजबूत हो ही नहीं सकता, और वो फिर जब बड़ा होगा तो हर मौसम चेंज होगा, फिर बीमार पड़ेगा। तो अब बताओ वो पढ़ाई पे ध्यान देगा या इन मौसमी चेंजेस से ही लड़ता रहेगा। तो मैं उम्मीद रखता हूँ कि फिफ्थ क्लास तक बच्चे का इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा होना चाहिए, तो उसको मस्त खेलने दो, मस्त कूदने दो, मस्तियाँ करने दो, और हो सके तो उसको उसकी जो बेसिक डिजीज़ जो इंडिया में जनरली होती हैं वो उनके अंदर हो जानी चाहिए, ताकि वो बचपन में ही उस चीज़ से बाहर निकल जाए और उनकी बॉडी में उस टाइप के एंटीबॉडीज़ बन जाएं, ताकि फ्यूचर में जब वो पढ़ाई के अंदर लगेगा तब उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। नहीं तो ये सब स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स बच्चों को आज तक, जबकि एटीन नाइनटीन ईयर्स के हो गए हैं, अभी तक चिकन पॉक्स ही नहीं हुआ। आप सोचिए जब अब आगे एज में होगा तो वो बहुत दिक्कतें करेगा। तो कोशिश होनी चाहिए parents की कि यार चिकन पॉक्स जैसी चीज़ें भी फिफ्थ फिफ्थ क्लास से पहले पहले तक हो जाए, ताकि उनकी पढ़ाई कहीं भी डिस्टर्ब ना हो। टाइफाइड, ये सब तो कुछ बेसिक बेसिक प्रॉब्लम है जो बच्चों की इम्यून सिस्टम के लिए प्रॉब्लमेटिक होती है, जो उस समय पता नहीं चलती है, जब वो ग्रोइंग एज के होते हैं, जब बड़े होने पे होती है तब प्रॉब्लम क्रिएट करती है, तब बच्चों का पूरा साल बर्बाद होता है केवल इस छोटी सी बात, इसी प्रॉब्लम के कारण। दूसरा जो मुझे लगता है ओवर care का जो शिकार parents करते हैं, खास करके मम्मा का जो ज़्यादा प्यार है ना, वो बहुत मुसीबत बनता है कि थोड़ा सा खा ले, थोड़ा न्यूट्रिशंस ले ले, उनकी डाइटिंग चार्ट बना के रखी है, बच्चा खाना नहीं खाता, बच्चा खाना नहीं खाता, ये कह के कि उसको इतना ठूस ठूस के ठूस ठूस के आप अगर देखिए तो फिफ्टी परसेंट बच्चे अभी ओवरवेट हैं। अगर नाइन टेन क्लास में बच्चा ओवरवेट है, अब ओवरवेट है तो बताओ वो पढ़ाई पे ध्यान देगा या अपने वज़न कम करने पर ध्यान देगा।
फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन आप क्लास में आके देखिए कि फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन को अभी वज़न का प्रॉब्लम है, जबकि इस जनरेशन के लोगों को अंदर वज़न नाम की चीज़ तो होनी ही नहीं चाहिए थी। तो ओवरवेट, डबल डबल वेट हो रहा है, बच्चा परेशान हो रहा है, फिजिकली रूप से फिट नहीं है। आप बेसिक्स ऑफ फंडा है, आप अपने बच्चे को कब, एक तो अपने बच्चों को टाइम देना सीखिए, कम से कम वीक में एक घंटा तो आई थिंक कितना भी बिजी parents क्यों ना हो, one hour is essential to your child और किड्स और सिबलिंग्स। वो ज़रूरी है कि उनको टाइम दीजिए वन आवर, और वन आवर के अंदर उनको खेलना सीखिए, उनके साथ खेलिए, कुछ भी गेम खेलिए। अरे एक दो मिनट रनिंग करिए, आप एक दो मिनट की रनिंग में देख के समझ जाओगे कि वो बच्चा आपकी एक दो मिनट में हाफने लग जाएगा। आप बिल्डिंग में रहते हो, फोर्थ फ्लोर तक लेके जाओ उसको, कुछ चल एक बार दो चक्कर लगा के दिखा मुझे, आपको पता चल जाएगा कि वो फिजिकली हो सकता है बच्चा आपका अंदर बाहर से एटीन नाइनटीन एज का हो, पर उसके इंटरनल ऑर्गन अभी से फिफ्टी सिक्सटी क्रॉस कर चुके हो। तो फिर वो बच्चा आपको सर, आप जो एम चाहता है या बच्चा खुद चाहता है या आप जो चाहते हो ना, वो वहाँ तक पहुँच नहीं पाएगा। क्योंकि आप जो आईटीजी की फील्ड में दौड़ा भागी करवाना चाहते हो तो बच्चा फिजिकली, मेंटली और साइकोलॉजिकली बहुत हेल्दी होना चाहिए, क्योंकि उस वो तभी इतना टॉलरेंस और इतना हैवीनेस को झेल पाएगा। तो मेरा सजेशन है बच्चों के लिए स्पेशली कि आप भले मेंटली बहुत फिट हो, पर अगर आप फिजिकली और साइकोलॉजिकली फिट ना हो, फिजिकली फिट होने के लिए बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज की ज़रूरत नहीं। मैं ऐसा नहीं कहूँ कि जिम चले जाओ वन आवर के लिए, आप कम से कम दस मिनट रेगुलर रूप से स्कीपिंग करिए। दैट्स से सबसे जो मुझे लगता है कि, कि मेरा खुद का भी चाइल्ड है, हम उसकी भी पढ़ाई का टाइम इशू रहता है, हमारे पास भी टाइम इतना नहीं रहता, तो हम कोशिश करते हैं स्कीपिंग करने की। भाई दस मिनट दिन में केवल दस मिनट आपको स्कीपिंग करनी है। एक बार अपनी बॉडी को वॉश हो, जब आपके दिल की धड़कन आप खुद सुनने लग जाओ ना, समझ जाना कि आज आपने कुछ फिजिकली वर्क किया है। ये बहुत ज़रूरी होता है। बाकी आप साइकिलिंग, स्विमिंग जो भी चाहो कर सकते हो, पर कोशिश करो टाइम को सेव करने के लिए, ये बहुत ज़रूरी होता है हम लोगों के लिए। साइकोलॉजिकली स्ट्रेंथ करने के लिए कोशिश कीजिए, क्योंकि हिंदू माइथोलॉजी में हम रहते हैं, हम हिंदू जय से बिलोंग करते हैं, तो हम ये उम्मीद रखते हैं कि आप लोग अपने parents के रूप में अगर आप हैं तो जिम्मेदारी निभाइए, कम से कम वन आवर उनके साथ रहिए और साथ में किसी गॉड का भी रखिए ताकि साइकोलॉजिकली उसका सिक्स जो सेंस है वो भी डेवलप हो, क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू होता है। जब तक फिफ्थ सेंस अगर आप किसी सलामत चल रहे हैं, जब तक सिक्स सेंस का कॉम्बिनेशन साथ में सेट नहीं होगा, बच्चा हर मुसीबत में घबराएगा, डरेगा, डिप्रेशन में जाएगा। आपको डिप्रेशन से बचाना है तो आपको आपका सिक्स सेंस यानी गॉड का, जिस चीज़ को हम देखते नहीं हैं, जिनको हम, जिनसे हम कभी मिले नहीं हैं, हम उन पे विश्वास करें और उस चीज़ को हम आगे तक लेके जाएं कि हम उस पर भरोसा रखें कि वो हमारा अच्छा करेगा। ये सिक्स सेंस डेवलप होना बहुत ज़रूरी है और ये अगर बचपन में डेवलप हो जाता है तो बच्चा फिर साइकोलॉजिकली कभी डिप्रेशन में जा ही नहीं सकता, क्योंकि साइकोलॉजी डिप्रेशन की भी बहुत बड़ी समस्याएँ आ रही है और फ्यूचर में आने वाली, बिकॉज हम जो अपने आसपास के इन्वायरमेंट से सर्वाइव कर रहे हैं उससे हमें कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम अब आएगी, क्योंकि ये अभी तक फॉरेन में फेस कर रहे थे, अब धीरे धीरे ये इंडिया में भी शुरू हो गया है।
खास करके उन लोगों के साथ जो ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। मुझे दुख इस बात का है कि जो लोग ज़्यादा पढ़े लिखे parents हैं वो अपने बच्चों को ज़्यादा टॉर्चर करते हैं। आज ये हाल हो गया है कि फिफ्टीन सिक्सटीन की एज के अंदर वो बच्चा अपने parents से बात करना पसंद नहीं करता। तो वो ये स्टेटमेंट देता है कि अगर मैं एक बार घर से चला गया तो बेटा मैं मुड़ के ना देखूं। अगर ये सिचुएशन है तो आप सोच सकते हो कि बच्चे के मन पे आप लोगों ने कितना ज़्यादा टॉर्चर कर रखा है। मतलब आई थिंक मुझे ऐसा लगता है कि पंद्रह साल की एज के अंदर आपने उसे पचास साल जितना डोज तो पहले दे रखा है। मतलब मुझे नहीं समझ में आता है कि एक अच्छी डिग्री के साथ साथ अगर वो अच्छे बच्चे के रूप में, अच्छे इंसान के रूप में डेवलप नहीं हुआ तो वो डिग्री ना तो उसके काम आनी है, ना आपके काम आनी है, ना ही सोसाइटी के काम आनी है। वो डिग्री कहीं ना कहीं उसके लिए नेगेटिव थॉट बन के रह जाएगा। वो अगर सपोज कीजिए आप पढ़ा पढ़ा के डिग्री गेन कर भी लेते हो, अगर वो फिजिकली फिट नहीं है, ठीक है, तो फिर वो डिग्री उसके लिए नॉनसेंस कंडीशन है, क्योंकि उस डिग्री का वो एंजॉय नहीं कर पा रहा है। तो प्लीज़ मैं ये नहीं कहता हूँ कि पढ़ाई इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि हमने भी पढ़ाई करके जीवन बनाया, पर हमने पढ़ाई के साथ साथ बाकी जीवन भी जिया है। ऐसा नहीं केवल एक ही एक ही के ऊपर लगे रहे, उसी के ऊपर पागल हुए जा रहे हैं। और टेंथ तक कोशिश करो कि उसको सब तरह का टेस्ट डेवलप करना सीखो, और उसकी इच्छा और उसकी उसकी जो उम्र के हिसाब से उसकी जो इच्छा है, उसकी जो आ, कह सकते हैं बेसिक बेसिक जो रिक्वायरमेंट है, उनको आपको सेटिस्फाइड करना चाहिए। बिकॉज जब तक बच्चा खुश ही नहीं रहेगा ना, वो पढ़ाई करना मतलब नहीं, क्योंकि वो जब तक उसे एज ए वेट या वजन के रूप में समझेगा ना, वो आगे बढ़ ही नहीं सकता, और बढ़ भी गया ना तो आगे सर्वाइव नहीं कर पाएगा, टिक नहीं पाएगा। क्योंकि ऐसा नहीं कि चार साल पढ़ाई करने के बाद में आप आगे आगे आपको बहुत मुसीबतें मिलेंगी। तो बच्चों को मुसीबतों से फेस करना सिखाइए। उनको ये मत कहो कि ये करने से डर होगा, उनको कहो कि अगर गिरा है ना, चल खड़ा हो, वापस जा, फिर से चला, एक बार फिर गिर के दिखा, और आपकी बार रोके मत आना। जब तक आप अपने मुंह से ये स्टेटमेंट नहीं दोगे, बच्चा कभी आगे बढ़ने को तैयार ही नहीं होगा। तो कोशिश कीजिए कि आप अपने बच्चे को एक हार्ड स्टोन बना के बाहर निकालें, क्योंकि वो जब तभी इतना तपेगा, इतनी चमक होगी, सनलाइट होगी, तब जाके वो एक परफेक्ट स्टोन बन के बाहर निकलेगा। वही धीरे धीरे फिर कोल और डायमंड में कन्वर्ट होगा। आपको क्या लगता है सीधे डायमंड बन जाएगा? पॉसिबल ही नहीं है इसके लिए। तो आप उसको बहुत थोड़ा हार्डवर्क करना सिखाइए, एनर्जी दीजिए और उसके साथ थोड़ा टॉकेटिव बात भी कीजिए, और कोशिश करिए कि आप जितना उनसे टॉकेटिव बात करोगे, जितना मोबाइल से, इंटरनेट से, टीवी से दूर रहोगे, उतना आप अपने बच्चे को टाइम दे पाओगे। क्योंकि अब आई थिंक प्रॉब्लम बच्चे की नहीं है, अब प्रॉब्लम parents में शुरू हो गई है। तो कोशिश करो कि आप उनको टाइम तो दीजिए और ये ओवर care करना बंद कीजिए, उसको खिला, उसकी लिमिट तक खिलाइए। आपको लग जाए कि यार ये ज़्यादा वजन हो रहा है, वेट ज़्यादा हो रहा है, इसका टाइम कहीं ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है, तो तुरंत तुरंत एक्टिवेट हो जाओ कि यार ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, उसके सॉर्ट आउट पर लगिए। ओके, बेस्ट ऑफ लक। आगे इसी तरह से हम मिलते रहेंगे, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर सकते हैं। Bye bye.